तो भाई पहले आप ये देखो एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा, आ मेरे भाई मेरा बारा विन का स्ट्रिक चल रहा है ठीक है और आप लोग सोच रहे होगे कि मैं कौन सा फॉर्मेशन यूज़ कर रहा हूँ हाँ बताता हूँ लेकिन उस सिंपल वए मैं समझाता हूँ और उस चक्कर में मेरा जो डिबिशन में कोई लेता हूँ उसी रैंक में रहता हूँ ठीक है अब ये है मेरा डिबिशन का रैंक तो आगार आप लोगको लगता है कि मैं कुई फेक फ्रमेशन या फेक आपको खुछ बोलता हूँ तो भाई, आप लोग मेरा फर्मेशन मत ट्राय करना है लेकिन आप लोग अगर मेरे उपर जेनुएनली ट्रस्ट करते हो और आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा है मैं कैसे खेलता हूँ तो आप लोग जरूर इस फर्मेशन को ट्राय करना ही आज मैं इस फर्मेशन को आपको कैसे खे चाहिए यह भी आज इस वीडियो में दिखा हूं तो यह बहुत ज़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है इस वीडियो को कद़र स्किप मत किजिएगा क्योंकि आज मैं इस वीडियो में इस फर्मेशन को लेकर आपको चार्ट डिवीशन मैच खेलने वाला इस रैंक के उपर ठी है तो आपना पहले यह वाला क्लिप देखो देखा अब मैं बोलता हूं सबसे बड़ा मिस्टेक जो आपको फूटबाल हिस्ट में कते ही नहीं करना यह है लिटरली क्रिमिनल मिस्टेक वह है अपने गोल पोस्ट के सामने अपने डीबॉक के सामने आप पासिंग कर रहे हो म मेरे जैसे आप पासिंग कर रहो मैं तब पेप्सी पी रहा था मैं सच बता रहो मैं पेपसी पे रहा था इसलिए मैं ऐसा कर रहा था तो मैं आप विंदियो में दिखाऊंगा अब यह वाला मिस्टेक देखो आपको इफुटबॉल में कभी भी अपने डिफेंडर को थू बैक पासिंग नहीं देना वो भी ऐसे आपको बॉल के पास कॉंट्रोल नहीं आप थू पास जेरो ऐसा मत करना ठीक है तो ऐसे ओपरेंट ने किया और मुझे यहाँ विनी में बॉल भी है मेरा भी अब यह गलती है लेकिन मेरा गलती मैंने कैसे सुधा रहा मैंने थू बॉल नहीं दिया मैंने दिया मैसी को पास जिसके कारण मैसी के पास विनीसियस गिर गया लेकिन फिर भी मैसी के पास बॉल चला गया जैसे यहाँ मैसी के पास बॉल गया मैं एक बर बस रूमी के तो आप मुझे क्या करना चाहिए आप मुझे रूमी को बॉल देना चाहिए अब यहाप है थर्ड मिस्टेक जो मैं करने वाला था लेकिन नहीं किया थर्ड मिस्टेक है कभी अगर देखना कि आपके प्लेयर के सामने कोई कभी भी नीचे से थ्रूबल नहीं देना उसके करन क्या होगा आपका ऑपरेंट का डिफेंडर का 90% चांस है कि वह इंटरसेप्ट होगी जाएगा तो मैं यहाप है क्या करूँगा लॉफ्टेट सुरू पासिंग देऊगा जो आप देख सकते हो तो इसली यहाप है मैंने गो रूमी उपर भागने लगा भागने लगा मैंने ऐसे ही बस लग के वज़े से मैंने रूमी को दे दिया कि रूमी निकल देगा लेकिन मेरे हिसाब सहीदा रूमी नहीं निकला लेकिन ओपोनेंट ने यहाप है पर चौधा जो बड़ा मिस्टेक आपको नहीं करना चाहिए बड़ा जो किया पर चाहिए बड़ा मिस्टेक बहुत करते हुदा रूमी को छीडियोल करते है वाइफ दिविशन में अगर आप ठीक से खेलोगे न तो ओपोनेंट ऐसा mistake करेगा आपको कुछ करने ही जरूरत नहीं है अब बस free mind में खेलो basic ठीक रखो अपने ओपोनेंट आपको खुद win देखे चला जाएगा अब यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर जैसी ball intercept किया मैंने मेरे free cf को ball दिया जो genuinely कोई player करता है तो यहाँ पर मैंने देखा कि मेसी free है जैसे ही मैंने मेसी को ball दिया एक नजर मेरे इस defender को किया जो ओपोनेंट का defender एकदब offensively push कर रहा है तो इसके करन क्या हुआ मेरा roomie free हो गया अब यहाँ पर देखो मैंने जो बताया था पहले आपकर अगर opponent का defender आपके cf के सामने है तो पूछ नहीं हुआ ऐसा क्योंकि वीनी ने हग दिया हो था ठीक है लेकिन आपको समझाना मेरा पहला priority था ठीक है अब यहाँ पर देखो जैसे ही मुझे यहाँ पर cmf ball मेला मैं देखा मेरा यह cmf free है लेकिन आपका यहाँ पर mistake देख सकते हो ओपरेंट का पताओ mistake कौन सा है ह मैं बताता हूँ यहाँ पर ओपरेंट ने cb से push किया इफूट बॉल में कभी भी cb से push मत करना ठीक है मान सकता हो आप assisted खेलते हो आप सेमी assisted खेलते हो अगर assisted खेलते हो cb के पास ball है तो पीछे करो न cb को deep ले जाओ match को मतलब deep ले जाओ पर उनको आने दो अपने goalbox के सामन पूरा एकदा गैंग बिठा दो लेकिन कभी भी cb के साथ offensively push मत करना जिसके कारण क्या हुआ जैसे यहाँ पर मैंने cmf को ball दिया इधर देखो यह cb push किया तो यहाँ पर यहाँ फ्री हो गया तो मैं क्या करूँगा simple यहाँ थूदे दूँगा और roomy उपर जाके यहाँ देखो थोड़ा सा hold करो और मैंसी के ball दिया और goal कर दिया ठीक है तो यह 5 mistake भाई कते ही मत करना ठीक है अभी देखा 5 mistake मैंने दिखाया और मैंने यह match जीच लिया तो मैंने कुछ किया मुझे बता मैंने कुछ किया ओपनिन ने mistake करकर करके मुझे यह match जीता दिया आपको बस opening कि इस mistake को पकड़ना है ठीक है अब बढ़ते हैं दूसरे match के ऊपर और यहाँ पर दूसरा match भी हमारे division 2 वाल आपनिन को किया लेकिन भाई यहाँ पर mistake देखो यह team को देखके लग रहा होगा बहुत भायंका team है भाई कैसे खेलूगा लेकिन मैंने यह team देखके समझ गया थ DMF आपको चूज करना है जो height में बहुत अच्छा हो जिसके पास अच्छा speed हो और जिसके पास high physical contact हो ठीक है physical contact बहुत important करता है एक DMF के लिए वह आपको इस भी playstyle खेलो ठीक है यहाँ पर Matthews के लिए उधर ही मुझे बहुत ज़्यादा advantage मिलगा देखो मैं बताता हूं पर मेशी को बॉल गया फिर फूनीस जुनियर को बॉल दिया तो इसके अंदर से क्या होगा मैं देख रहा हूं यह वाला बंदा रं कर रहा है तो बैए रं कर रहा है करने दो थोड़ा इज़द दो इज़देने के चकर में मैंने थ्रू दे दिया और बंदा ऊपर जाके य इसके चकर में मुझे बॉल दे दिया और मैंने क्या किया पनीस यहाँ पर फ्री है बॉल दे दिया थूवर दिया बस गोल भाई मैं बोल रहा हूं भाई तुमको कुछ करना ही नहीं ऑपोनेंट खुद मिस्टेक करके बोलेगा भाई आओ गोल दे के चला जाओ अब यहाँ को इसके में आपको यहाँ पर फासा गया मिले किस नहीं कर सकते कोई भी प्लाया रन नहीं करेगा तो मैध शेयो करना है, अपर यहां पे मिट फिल में आपँ चोक करो फिर उपर, यह 3 प्लिएर आपको दीख रहे है या कोई भी 2 प्लिएर या 3 प्लिएर या 1 प्लिएर दीख रहा होगा बस 1-2 को लेना, जैसे हेहां फिर मैंने विनिय और रुमी के साथ कर दिया सिभी के साथ ठीक है एकत्म खतरना क्वाला पुछ कर दिया रूमी फ्री हो गया फिर उपर जाके मैंने हां मैंने यहाँ पर हग दिया लेकिन तुम तो गोल कर देते न और और यहाँ पर opponent का थोरा सा network के issue आ गया, तो मैंने goal कर दिया, ठीक है, sorry, इसके लिए, और हम लोग फिर से ये वाला match भी जीच गया, देखे लोग, कितना आसानी से, मैं मुझे कुछ करना ही नहीं, पर opponent खुद गलती करकर के मुझे बोल रहा है, आओ, हरा आओ, चला जाओ, ठ तीसरे match भी opponent division 2 का था, हाँ, और यहाँ पर यह वाला formation बहुत हार्ड होता है, किस attack करने के लिए, यह formation बहुत अच्छा होता है, इसके कारण क्या हुआ, मैं attack किया, और opponent ने भाई, जो ही मुझे तोड़ा इस बाई, बस attack यहाँ पर गोल देखा, भाई, मेसी के साथ इतना smooth गोल बहुत कम देखता हूँ, अभी Ebola 245 में, ठीक है, बहुत अच्छा गोल था यह, अब यहाँ पर opening का मेसी चमका, तो मेरा मेसी चमकाना पड़ेगा ना, तो यहाँ पर मैंने simple kickoff glitch use किया, और यहाँ पर मेसी के साथ गोल कर दिया, हाँ, तुम गाली दे सकते हो, लेकिन game is अब यहाँ पर opening का mistake देखो, जो है player choosing, अब यहाँ आपके देखो, जैसे ही मैंने गोट जुआलों को ball दिया, मैंने directly वहाँ से roomie को ball दिया, मैं देख रहा था कि विनी रन दे रहा है, मैंने directly विनी को नहीं दिया, मैंने एक triangle create किया, जिसके माध्यम से मैंने roomie को ball दिया, अब बंदे का, बंदा अच्छा था, जो अपने roomie दियास को पीछे ले जा रहा था, देखा सामने ने ले जा रहा है, पीछे ले जा रहा था, तो इसके लिए plus point, लेकिन negative point किदर हुआ, अगर तुम कभी भी mistake चोक कर दियो, तो उसका भरपा आइकॉन करता है, defender का speed, अब दूब इंदियास है, भाई तो literally कच्छुआ है, और यहाँ पे बंदे ने चोक कर दिया, और मैंने यहाँ पे गोल मार दिया, अगर इसके जगा कोई अच्छा defender होता है, जिसके पास 80 से ज्यादा speed है, हो सकता है कि वीनी को पीछे जाके पकल लेता है, और easily clear कर देता, तो भ उपर बॉल दे, तो अब CMM से cross तो नहीं कर सकता, तो मैंने देखा यहाँ पे इंबापे free है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पकल लेता है, तो इसी के चक्कर में मेरा यहाँ 1-1 था, और last corner मुझे मानना था, और मैं जे corner में यहाँ गोल मिलिया, तो तुम लोग देख सकत तो यहाँ लगी था इस मैच में, ठीक है, लेकिन 2-1 से हम लोग जीत गहाँ, अगर वहाँ पर रूबिन दिया स्पर चोक आपनें नहीं करता, तो हो सकता है, आपनें यह मैच जीत जाता, तो CB always 80 plus वाली खिलाना, ठीक है, तो आफरी वाला मैच आप लोग थोड़ा सा चैनल को सबस्क्राइब कर देना, ठीक है, और आपको क्या इस फार्मेशन का टोटल इंडिवुजल इंस्ट्रेक्शन के साथ साथ तीम बील्ड सब कुछ चाहिए, तो मैं इस फार्मेशन को बार टोटल यह आपको सब कुछ दे दूंगा, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना इस वीडियो को लाइक काना चैनल को सबस्क्राइब कर देना, ठीक है, तो होफ़ोली मिलते अगले वीडियो में जैं, इस जेले उन्ती एंएको ओर गसंप धिर जू अजैंशन कुछ अग्षी बस्पप्स, बस्तुछ बस्ति गास्शन को साथ कुछ जार्मेशन को कि बस्ट टूल अब्स्टन का बड़ा, रुछ इसे पार्श्मेशन को जड़ पन्हे चुरा ऺ्र्वाल कि रिन फ्टॉस झाल, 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 झाल.